जय हिंद दोस्तों, edu teria samanya adhyayan के बुक से आज आपका दूसरा Practice Set चलेगा। कल हम लोगों ने Practice Set 1 को देखा था। अगर आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप लोग जाकर ज़रूर देख लीजिए। क्योंकि साथियों इस बुक में total 100 most important practice set है, जो किसी भी एग्जाम के लिए इतना Practice Set काफ़ी होता है। तो साथियों अगर आप लोग Bihar Police, बिहार दरोगा या फिर Bihar SSC Inter level exam की तैयारी कर रहे हैं तो एक भी Practice Set को आप लोग मिस ना करें। और साथियों दोनों Practice Set का PDF आंसर के साथ Application पर अपलोड कर दिया गया है। तो जिन्होंने अभी तक इस कोर्स को परचेज नहीं किया है तो फटाफट से जाकर आप लोग इस कोर्स को ले लीजिए, क्योंकि उस कोर्स में आपको टोटल 100 Practice Set मिलेगा और साथ में इस कोर्स में आपको इम्पोर्टेंट नोट्स भी दिया जाएगा, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। और साथियों अगर आप लोग इस बुक को मार्केट में लेते हैं तो ये बुक आपको कम से कम 150 से लेकर 250 तक में मिलेगा, लेकिन यहाँ पर आप लोग मात्र 40 में ही टोटल 100 Practice Set को ले सकते हैं आंसर के साथ में। तो फटाफट से Application को Download कीजिए और इस कोर्स को आपको ले लेना है। तो चलिए साथियों आज के Practice Set का पहला क्वेश्चन है, भारत के साथ व्यापार करने का चार्टर महारानी एलिजाबेथ द्वारा कब दिया गया था? सभी ऑप्शन को ध्यान से पढ़िए और बिल्कुल आपको सोच समझकर आंसर करना है। और आंसर करने के लिए आप लोगों को नीचे लाइव चैट का ऑप्शन मिल रहा होगा, इसलिए प्रत्येक स्टूडेंट को आंसर करना है लाइव चैट में। तो देखिए साथियों भारत के साथ व्यापार करने का चार्टर जो है किसके द्वारा दिया गया था? तो पहला क्वेश्चन बनता है महारानी एलिजाबेथ के द्वारा। कब दिया गया था? तो याद रखिएगा 31 दिसंबर 1600 ईस्वी को। तो बी ऑप्शन यहाँ पर जो ही बच्चे बता रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है 31 दिसंबर 1600 को। आगे देखिए, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के प्रारंभ से ही उग्र राष्ट्रवादियों का भी वर्ग था, तो निम्न में से कौन शामिल नहीं है? यानी कि उग्र राष्ट्रवादियों में इन चारों ऑप्शन में से कौन नहीं शामिल था? चलिए दूसरे प्रश्न के लिए आंसर बताएंगे और आप लोग CLASS TIMING को नोट कर लीजिए। ये आपको डेली रात 8:30 बजे Practice Set मिल जाएगा लाइव चैट के साथ में। तो देखिए उग्र राष्ट्रवादियों में कौन-कौन शामिल था देख लेते हैं। तो देखिए बाल गंगाधर तिलक ये शामिल थे, लाला लाजपत राय ये भी थे, बिपिन चंद्रपाल ये भी थे, लेकिन गोविंद रानाडे नहीं थे। तो सी ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा।
1916 में कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच लखनऊ समझौता हुआ, उसके कौन से परिणाम बाद में घातक सिद्ध हुए? आपको ध्यान रखना है लखनऊ समझौता कब हुआ, तो 1916 में। किसके किसके बीच में? तो कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में। तो ये जो समझौता हुआ, इस समझौता से बाद में क्या घातक सिद्ध हुआ, कौन सा परिणाम? तो याद रखिएगा कांग्रेस द्वारा मुसलमानों के प्रति संतुष्टिकरण की नीति का आरंभ। तो सी ऑप्शन आपका सही जवाब है। अब देखिए साथियों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की बात करें तो इसकी स्थापना पूछा जाता है जो कि 1885 में हुआ था। किसने किया था? तो ए ओ ह्यूम ने। और इसके प्रथम अध्यक्ष कौन बने थे? तो डब्ल्यू सी बनर्जी। इन सारे फैक्ट को ध्यान रखें। और साथियों सेशन के लास्ट में हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट एक्स्ट्रा फैक्ट को भी कवर करने वाले हैं, चलिए आपको दिखा देते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये कुछ इंपॉर्टेंट एक्स्ट्रा फैक्ट है जिनको हम लोग लास्ट में देखेंगे, और ये भी आपको पीडीएफ में ही मिल जाएगा और नीचे आंसर है। चलिए आगे देखिए, व्यक्तिगत सत्याग्रह किस गवर्नर जनरल के काल में हुआ था? चलिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, आंसर बताएंगे। और देखिए साथियों, जिन्होंने Bihar Police का कोर्स पहले से लिया हुआ है उनको ये कोर्स परचेज करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि Bihar Police के कोर्स में ही आपको ये सारा पीडीएफ मिल जाएगा आंसर के साथ में। तो देखिए व्यक्तिगत सत्याग्रह ये जो हुआ था किस गवर्नर जनरल के काल में? तो लॉर्ड लिनलिथगो। यहाँ पर सी ऑप्शन जो ही बच्चे बता रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है। आगे देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पूर्ववर्ती संस्थाओं में सबसे पहली और प्रमुख संस्था कौन सी थी? तो यहाँ पर पांचवें प्रश्न का आंसर हो जाएगा British India Association, C option सही है। आगे देखिए, साइमन कमीशन की सिफारिशों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही है? चलिए छः के लिए आंसर बताएंगे। तो देखिए सभी ऑप्शन को ध्यान से पढ़ते हैं। इसने प्रांतों में द्वैध शासन को उत्तरदायी सरकार द्वारा प्रतिस्थापित करने की संस्तुति की, यहाँ पे सही पूछा गया है, ये गलत है। इसने गृह विभाग के अधीन अंतर प्रांतीय परिषद स्थापित करने का सुझाव दिया, ये भी नहीं होगा, यहाँ पे सही पूछा गया है। आगे देख लेते हैं, इसने केंद्र में द्विसदन विधायिका के उन्मूलन का सुझाव दिया था, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन जो है यही कथन क्या है, सही है। आगे देखिए, Dada Bhai Naoroji British House of Commons के लिए चुने जाने वाले पहले भारतीय थे। उन्होंने किस पार्टी के टिकट पर चुनाव जीता था?
देखिए साथियों, दादा भाई नौरोजी को भारत का वृद्ध पुरुष कहा जाता है, ध्यान रखेंगे। और इन्होंने ही सबसे पहले राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाया था और जिस समय अनुमान लगाया था उस समय प्रति व्यक्ति आय पूछा जाता है तो बीस रुपये था, ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पर सातवें प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा? चलिए बिल्कुल सही आंसर दिए हैं लिबरल पार्टी। यहाँ से दो क्वेश्चन बनते हैं कि ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स के लिए चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो दादा भाई नौरोजी। किस पार्टी के टिकट पर चुनाव जीता? तो लिबरल पार्टी। भारत पर हूणों का प्रथम आक्रमण किस शासक के समय हुआ था? तो यह आठवां क्वेश्चन है, भारत पर हूणों का प्रथम आक्रमण जो हुआ था स्कंदगुप्त शासक के समय में। तो यहाँ पर याद रखिएगा सी ऑप्शन सही है। समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है और इसके दरबार में रहते थे हरिसेन, याद रखिएगा हरिसेन किसके दरबार में रहते थे? समुद्रगुप्त। आगे देखिए, भारत पर हूणों का प्रथम आक्रमण किस शासक के समय हुआ? तो ये रिपीट हो गया, इसका भी आंसर स्कंदगुप्त। ऐहोल अभिलेख किस शासक से संबंधित है? चलिए बिल्कुल सोच समझकर आंसर करना है और जितने भी प्रश्न आपके सही हो रहे हैं आपको कॉपी में लिखते जाना है और साथियों हो सके तो PDF Download करके आप लोग ओ एम आर सीट पर प्रैक्टिस करना है। आप लोगों को प्रैक्टिस करने से इससे क्या होता है, आपका स्पीड बढ़ेगा, एग्जाम में समय बचता है। तो ऐहोल अभिलेख जो है किस शासक से संबंधित है? तो पुलकेशिन द्वितीय, याद रखिएगा सी ऑप्शन आपका सही जवाब है। हर्षवर्धन की बात करें तो इसके दरबारी कवि कौन थे? बाणभट्ट, बाणभट्ट, और इन्होंने लिखा है हर्षचरित। पूछा जाता है हर्षचरित को किसने लिखा है? तो बाणभट्ट। बाणभट्ट कौन थे? हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे। सत्यमेव जयते किस उपनिषद में संग्रहित है? चलिए बिल्कुल आराम आराम से आंसर करना है। तो प्यारे साथियों सत्यमेव जयते ये जो लिया गया है मुंडकोपनिषद से, यहाँ पर डी ऑप्शन आपका सही जवाब है। महावस्तु महात्मा बुद्ध का जीवन वृतांत है, इसका संबंध किस शाखा से है? चलिए ग्यारह के लिए आंसर कीजिए आप सभी। तो यहाँ पर इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? तो याद रखिएगा महायान शाखा से। देखिए महायान और हीनयान जो है ये कब विभाजित हुआ था? तो चौथी बौद्ध संगति, याद रखिएगा चौथी बौद्ध संगति जो कि कश्मीर के कुंडलवन में हुआ था कनिष्क के समय में। इसी बौद्ध संगति में बौद्ध धर्म जो है दो भागों में विभाजित हुआ, महायान और हीनयान, जिसमें से महावस्तु जो है ये महात्मा बुद्ध का जीवन वृत्तांत है और इसका संबंध है महायान शाखा से।
अकबर द्वारा बनाए गए उपासना भवन का क्या नाम था? चलिए बारह के लिए आंसर बताएंगे। अकबर ने पंद्रह सौ बिरासी ईस्वी में दीन ए इलाही धर्म की स्थापना की थी। आप लोग कमेंट करके बताइए अकबर ने जजिया कर को कब समाप्त किया था? तो यहाँ पर बारह का आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, इबादत खाना, याद रखिएगा। सुप्रसिद्ध संगीतकार तानसेन और बैजू बावरा किसके शासनकाल में सुविख्यात थे? तो याद रखिएगा अकबर। अकबर के काल में सुविख्यात थे संगीत तानसेन और बैजू बावरा। देखिए अकबर का पूछा जाता है राजस्व मंत्री कौन था, तो टोडरमल। टोडरमल कौन थे? तो अकबर के राजस्व मंत्री थे। आप लोग कमेंट करके बताइए तानसेन का मूल नाम क्या था? तो बता देते हैं रामतनु पांडे, याद रखिएगा रामतनु पांडे तानसेन का मूल नाम था। आगे देखिए न्यू कैसल पोर्ट जो दुनिया का सबसे बड़ा कोयला निर्यात बंदरगाह है, यह किस देश में स्थित है? बिल्कुल टॉप लेवल का क्वेश्चन दिया गया है, चलिए आंसर कीजिए। तो साथियों न्यू कैसल पोर्ट जो दुनिया का सबसे बड़ा कोयला निर्यात बंदरगाह है, यह किस देश में है? तो इसका सही जवाब है ऑस्ट्रेलिया। तो बी ऑप्शन जो ही बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा है और एक होता है ऑस्ट्रिया जिसकी राजधानी वियना है। देशांतर रेखाओं के संबंध में कौन सही है? तो देशांतर रेखाओं के संबंध में जो सही है ये कौन सा हो जाएगा? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन पंद्रह का डी, देशांतर के मध्य सर्वाधिक दूरी विषुवत रेखा पर होती है। तो ये कथन जो है बिल्कुल सही है। उत्तर से शुरू कर दक्षिण की ओर नीचे दी गई पहाड़ियों का सही अनुक्रम कौन सा है? तो उत्तर से शुरू करना है और दक्षिण तक जाना है, तो इसमें कौन सी पहाड़ी का विस्तार है? तो उत्तर से दक्षिण होते हुए हो जाएगा आपका सबसे पहले नल्ला मलाई पहाड़ियाँ हो जाएगा, जवादी पहाड़ियाँ, नीलगिरी पहाड़ियाँ और अन्नामलाई की पहाड़ियाँ। अब नीलगिरी की पहाड़ी किस राज्य में है? तमिलनाडु में। इसकी सबसे ऊंची चोटी का नाम पूछे दोदा बेटा। अन्नामलाई पहाड़ी ध्यान रखना है, इसकी सबसे ऊंची चोटी का पूछा जाता है तो अनाईमुड़ी जो कि अन्नामलाई पर है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी अपने मार्ग बदलने के लिए प्रख्यात है? तो साथियों ये नदी है कोसी नदी, याद रखिएगा, और इसी कारण इसे बिहार का शोक कहा जाता है। दामोदर नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है, ध्यान रखेंगे। किस मृदा प्रारूप में लोहे के अतिरिक्त मात्रा होने के कारण अनुर्वरक हो जाती है?
तो यहाँ पर इसका सही जवाब हो जाएगा लेटराइट मृदा। याद रखिएगा कौन सी? लेटराइट मृदा। और लेटराइट मृदा में होती है चाय की खेती, ध्यान रखेंगे। जलोढ़ मिट्टी की बात करें तो भारत में सबसे अधिक विस्तार जलोढ़ मिट्टी का ही है, ध्यान रखेंगे। और रेगुर या काली मिट्टी, काली मिट्टी को ही रेगुर मिट्टी कहा जाता है और इसमें सबसे अधिक कपास की खेती होती है। प्रकाश के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? और साथियों जिन्होंने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है कि सेशन अगर आपको थोड़ा बहुत भी पसंद आ रहा है तो प्लीज़ आप सभी सेशन को दिल से एक बार ज़रूर लाइक कर दें। तो प्रकाश के संबंध में कथन है यह एक विद्युत चुंबकीय तरंग है, बिल्कुल सही है। यहाँ पर पहला ऑप्शन सही है। यह एक कण प्रकृति है, ये भी सही है। यह ऊर्जा का एक रूप है, ये भी सही है। तो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे सही है। बायोगैस संयंत्र में निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया होती है? तो साथियों बायोगैस संयंत्र में कौन सी प्रक्रिया होती है? तो 20 का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, किण्वन की प्रक्रिया होती है। बायोगैस संयंत्र में, चलिए एक ही क्वेश्चन है, एक वर्ग में ऊपर से नीचे की ओर आने पर परमाणु का आकार क्या होगा? तो सिंपल क्वेश्चन है, एक वर्ग में अगर ऊपर से नीचे आएगा तो परमाणु का आकार जो है ये क्या होगा? तो इसका सही जवाब है बढ़ेगा, पहला ऑप्शन सही है। वायुमंडल में प्रकाश के विसरण का कारण क्या है? चलिए 22 के लिए आंसर बताएंगे। बहुत ही शानदार लेवल का क्वेश्चन है और साथियों आपके एग्जाम में बिल्कुल इसी लेवल का क्वेश्चन पूछा जाएगा, इसलिए आप लोग एक भी प्रैक्टिस सेट को मिस ना करें। तो देखिए वायुमंडल में प्रकाश के विसरण का कारण है धूल कण, यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही जवाब है। और वायुमंडल की बात करें तो वायुमंडल में सबसे अधिक कौन सी गैस है? तो नाइट्रोजन गैस है, लगभग 78%। दूसरे स्थान पर ऑक्सीजन आता है लगभग 21%। उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड 0.03% है। किसी भी यौगिक का ऑक्सीकरण संख्या क्या होता है? तो सिंपल क्वेश्चन है, याद कर लीजिए, किसी भी यौगिक का ऑक्सीडेशन नंबर ये शून्य होता है। सर्प विषरोधी सुई किस तत्व का एक यौगिक है? तो 24 का आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, स्वर्ण यौगिक। दाब का विमीय सूत्र क्या है?
देखिए दाब बराबर क्या होता है आप सभी जानते हैं, बल बटे क्षेत्रफल। क्या होता है? बल बटे क्षेत्रफल। तो इसका एसआई मात्रक हो जाएगा बल का न्यूटन और क्षेत्रफल का क्या होता है? मीटर स्क्वायर। तो ये हो जाएगा आपका न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर या फिर न्यूटन मीटर पर पावर माइनस दो। ये दाब का क्या होता है? एसआई मात्रक, और इसका एसआई मात्रक होता है पास्कल भी। तो यहाँ पर आंसर इसका क्या हो जाएगा? दाब का विमीय सूत्र। तो 25 का सही जवाब हो जाएगा B option, M L minus one T minus two. याद रखिएगा बी ऑप्शन सही है। जैव सेल क्या है? तो साथियों जैव सेल एक प्रकार का कोयला है। आगे देखिए, यादाश्त का संबंध मस्तिष्क के किस भाग से है? तो यहाँ पर 27 का सही जवाब हो जाएगा सेरेब्रम से। कहाँ से? सेरेब्रम से संबंधित है। एक जीवाश्म पक्षी का नाम बताएं जो एक पक्षी की तरह दिखता है लेकिन सरीसृप के जैसे अन्य विशेषताएं होती है। तो उस जीवाश्म पक्षी का नाम है क्या? तो याद रखिएगा आर्कियोप्टेरिक्स। यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही जवाब है। आर्कियो क्या है नाम? आर्कियोप्टेरिक्स। आगे देखिए, मानव शरीर में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व कौन सा है? चलिए आंसर बताएंगे, ये है आर्कियोप्टेरिक्स। ध्यान रखेंगे आर्कियोप्टेरिक्स। तो मानव शरीर में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व ऑक्सीजन होता है। यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही है। परिपथ के किन्हीं दो बिंदुओं के बीच विभवांतर मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो सिंपल क्वेश्चन है, तो विभवांतर मापना है तो वोल्ट मीटर का प्रयोग किया जाता है। और साथियों वोल्ट मीटर को परिपथ में किस क्रम में जोड़ा जाता है? तो याद रखिएगा समांतर क्रम में। किस क्रम में? समांतर क्रम में, जबकि आमीटर को परिपथ में श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। आगे देखिए, आपातकाल के दौरान मौलिक अधिकारों का निलंबन कौन कर सकता है? तो सिंपल क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रपति करता है। ध्यान रखेंगे, लेकिन आर्टिकल 20 और आर्टिकल 21 को छुड़ाकर ये दो ऐसे मौलिक अधिकार है जिसे निलंबन नहीं कर सकता है, यानी कि जीवन की सुरक्षा का अधिकार। ये जो अधिकार है आपातकाल की स्थिति में भी निलंबित नहीं होता है। प्राकलन समिति के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? तो साथियों प्राकलन समिति के सदस्यों का कार्यकाल एक वर्ष का होता है, ध्यान रखेंगे। और इस समिति में टोटल 22 सदस्य होते हैं।
तो सॉरी, इसमें देखिए प्राकलन समिति है, इसमें टोटल तीस सदस्य होगा और तीसों सदस्य जो है लोकसभा से होता है। लेकिन लोक लेखा समिति की बात करें उसमें बाईस सदस्य होता है, पंद्रह सदस्य लोकसभा से और सात सदस्य राज्यसभा से होता है लोक लेखा में। लेकिन प्राकलन समिति में टोटल तीस सदस्य और तीसों सदस्य लोकसभा से ही होता है। निम्नलिखित में से किसके अनुमोदन से भारत की संचित निधि से पैसा निकाला जाता है? तो तैंतीस का सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, याद रखिएगा भारत की संसद। डी ऑप्शन आपका सही जवाब है। और साथियों शाम साढ़े सात बजे की क्लास आप लोग डेली अटेंड कीजिए। इस क्लास में अभी टॉपिक वाइज पॉलिटी चल रहा है, जिसमें पॉलिटी के लगभग चार से पाँच टॉपिक कंप्लीट हो चुका है। भारतीय संविधान में विधि के समक्ष समता किस देश के संविधान से लिया गया है? और जिनको नहीं पता है उनको बता देते हैं, शाम साढ़े सात बजे की क्लास आपको मेरा दूसरा चैनल पर मिलेगा। दूसरा चैनल का नाम है दिवाकर स्टडी आईक्यू, या फिर उस चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप लोग जाकर देख सकते हैं। तो यहाँ पर चौंतीस का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, ब्रिटेन के संविधान से लिया गया है भारत के संविधान में विधि के समक्ष समता को। ब्रिटेन के संविधान से नागरिकता को भी लिया गया है, याद रखिएगा। भारत में किस प्रकार की नागरिकता है? एकल नागरिकता है। आगे देखिए, संविधान संशोधन प्रक्रिया संविधान के किस भाग में उल्लेख किया गया है? तो सिंपल क्वेश्चन है, भाग बीस में संविधान संशोधन की प्रक्रिया है और अनुच्छेद पूछा जाए तो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ। और संविधान संशोधन प्रक्रिया को किस देश से लिया गया है? तो दक्षिण अफ्रीका के संविधान से। सूची वन को सूची दो से मिलान करना है। चलिए सभी ऑप्शन को ध्यान से देखिए। तो जो सबसे आसान है सबसे पहले उनको मिलाते हैं। तो देखिए तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम आप सभी जानते हैं, ये इसका संबंध है ग्यारहवीं अनुसूची से, और पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा दिया गया था इसी संविधान संशोधन अधिनियम से। तो सी का आपका चार हो गया। तो देखिए किस ऑप्शन में सी का चार है, देखिए यहाँ पे एक ही ऑप्शन में है, इसका मतलब है आंसर हंड्रेड परसेंट बी होगा। अब सभी ऑप्शन को देख लेते हैं। तो भाषाओं का उल्लेख है आपका किसमें? तो यहाँ पे भाषाओं का उल्लेख है आठवीं अनुसूची में। आप सभी जानते हैं आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाओं का उल्लेख है। दल बदल निरोध अधिनियम ये किसमें है? तो ये दसवीं में है। और तिहत्तरवां सी तो हो गया। भूमि सुधार एवं अधिग्रहण संबंधित अधिनियम ये हो जाएगा आपका नौवीं अनुसूची। नौवीं अनुसूची को प्रथम संविधान संविधान संशोधन जो कि उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था इसके तहत जोड़ा गया था। तो बी ऑप्शन सही होगा, याद रखिएगा। 1833 के चार्टर अधिनियम के अंतर्गत प्रथम विधि आयोग का गठन किसके अध्यक्षता में किया गया?
चलिए सैंतीस के लिए आंसर कीजिए। तो याद रखिएगा ये किया गया किसकी अध्यक्षता में? तो सैंतीस का सही जवाब हो जाएगा लॉर्ड मैकाले। किसकी अध्यक्षता में? Lord Macaulay. Lord William Bentinck Bharat में प्रथम गवर्नर जनरल थे और इन्होंने ये अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा का अंत किया था और सती प्रथा के अंत में सहयोग दिया था किसने? राजा राम मोहन राय ने। निम्न में से कौन सी औषधि क्रांति प्याज और झींगा उत्पादन से संबंधित है? तो झींगा उत्पादन से कौन से संबंधित है? सिंपल क्वेश्चन है, इसका सही जवाब हो जाएगा अड़तीस का सी, गुलाबी क्रांति। याद रखिएगा गुलाबी क्रांति जो है झींगा उत्पादन से संबंधित है। निम्नलिखित में से किन दो संस्थाओं को ब्रेटन वुड्स जुड़वा के नाम से जाना जाता है? तो उनचालीस का सही जवाब हो जाएगा आईएमएफ और विश्व बैंक। आईएमएफ यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, इसका हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में है, वाशिंगटन में, और वर्ल्ड बैंक का भी हेडक्वार्टर वाशिंगटन में है। आप लोग कमेंट करके बताइए ब्रेटन वुड्स सम्मेलन कब हुआ था, इंपॉर्टेंट है, कमेंट करके जरूर बताइए। किस वर्ष भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किया गया था? तो भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को हुआ था, 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। और स्थापना पूछे तो 1 अप्रैल 1935 को इसकी स्थापना होती है। वर्तमान में इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। आरबीआई के गवर्नर वर्तमान में कौन है? तो शक्तिकांत दास। आरबीआई के प्रथम भारतीय गवर्नर कौन थे? C D Deshmukh. RBI के प्रथम गवर्नर सिर्फ कौन थे? तो ऑसबॉर्न स्मिथ। लेकिन भारतीय गवर्नर पूछे प्रथम सी डी देशमुख। इन सारे फैक्ट को ध्यान रखें। और देखिए उन्नीस सौ उनहत्तर में क्या हुआ था? तो 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था उन्नीस सौ उनहत्तर में। हिंदू राष्ट्र का विचार मूलतः किसका है? और साथियों प्रश्नों के साथ हम आपको जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट को बता रहे हैं आपको केवल ध्यानपूर्वक सुनना है, आपका रिवीजन होते रहेगा। तो हिंदू राष्ट्र का विचार मूलतः किसका है? तो एक यहाँ पर इकतालीस का सही जवाब हो जाएगा वी डी सावरकर का। भारत में आयकर है। और देखिए जिन्होंने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है तो फटाफट से आप सभी सेशन को लाइक कीजिए। तो भारत में आयकर क्या है? तो याद रखिएगा प्रत्यक्ष और प्रगतिशील। अच्छा, जीएसटी किस प्रकार का कर है? तो याद रखिएगा अप्रत्यक्ष कर। भारत में जीएसटी कब लागू हुआ था? आप लोग कमेंट करके बता दीजिए। कुचिपुड़ी किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है?
चलिए तो बता देते हैं जीएसटी जो है 1 जुलाई 2017 को लागू हुआ था भारत में। तो कुचिपुड़ी किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? आंध्र प्रदेश का, याद रखिएगा। ओडिशा का ओडिसी हो जाएगा। केरल का क्या हो जाएगा? तो केरल का हो जाएगा आपका कथकली और मोहिनीअट्टम। कर्नाटक का एक नृत्य है यक्षगान, यक्षगान ध्यान रखेंगे। हिमानी उत्तम पर्व का संबंध किस खेल से है? आंसर कीजिए, हिमानी उत्तम पर्व का संबंध जो है किस खेल से है? तो यहाँ पर 44 का सही जवाब है बी ऑप्शन, मलखम्ब से संबंधित है। निपक आंदोलन के प्रणेता कौन थे? तो साथियों निपक आंदोलन के प्रणेता कौन थे? तो याद रखिएगा दादू दयाल थे। द्रकमा किस सिक्का किसने चलाया था? तो द्रकमा सिक्का चलाया था किसने? तो 46 का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, ग्रीक ने चलाया था। बाढ़ के दौरान हर वर्ष नए एलुवियम का जमाव जो मिट्टी की उर्वरता को बढ़ाता है क्या है? तो 47 का आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, खादर है, याद रखिएगा। और खादर क्या है? तो ये जलोढ़ मृदा का प्रकार है, खादर और बांगर। पुराने जलोढ़ मृदा को बांगर कहा जाता है, नवीन जलोढ़ मृदा को खादर कहा जाता है। और रेगुर क्या है? तो काली मिट्टी का नाम है, दूसरा नाम। वह समुद्री सीमा जहां तापमान तेजी से कम होता है क्या है? तो याद रखिएगा ये क्या है? तो 48 का सही जवाब है सी, थर्मोक्लाइन। बेसल मापदंड किससे संबंधित है? तो साथियों बेसल मापदंड जो है ये संबंधित है, याद रखिएगा बैंकिंग क्षेत्र से। इंग्लिश में पहली बार औद्योगिक क्रांति शब्द का प्रयोग किसने किया था? देखिए औद्योगिक क्रांति की शुरुआत कहाँ हुई थी? तो इंग्लैंड में, याद रखिएगा। और पहली बार औद्योगिक क्रांति शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो 50 का सही जवाब है अर्नाल्ड टॉयनबी, ऑप्शन के अकॉर्डिंग यहाँ पर डी ऑप्शन सही है। तो चलिए साथियों अब देख लेते हैं यहाँ पर इंपॉर्टेंट एक्स्ट्रा फैक्ट को। भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य पूछे कहाँ से प्राप्त हुआ है? नर्मदा घाटी से। सर्वप्रथम प्राचीनतम अस्थायी जीवन के प्रमाण कहाँ मिले हैं? मेहरगढ़ से। एक ही कब्र से 3 मानव कंकाल के अवशेष मिले हैं कहाँ से? दमदमा से। गर्त आवास के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? बुर्जहोम से। मानव के साथ कुत्ते को दफनाने का साक्ष्य कहाँ से मिला है? ये भी बुर्जहोम से।
जुता हुआ खेत का साक्ष्य सिंपल है कालीबंगा से, कालीबंगा राजस्थान में पड़ता है। अग्निकुंड का साक्ष्य कहाँ से मिला है? तो कालीबंगन एवं लोथल से। युग्म समाधियाँ का प्रमाण कहाँ से प्राप्त हुआ है? ये भी कालीबंगन एवं लोथल से। नक्काशीदार ईंटों का प्रयोग का साक्ष्य कहाँ से मिला है? कालीबंगन से। नर्तकी की कांस्य मूर्ति बार बार पूछा जाता है, इसका साक्ष्य प्राप्त हुआ है मोहनजोदड़ो से। मोहनजोदड़ो वर्तमान में पाकिस्तान में है, सिंध प्रांत में। शवों को दफनाने की प्रथा का प्रचलन था तो हड़प्पा काल में। शवों को जलाने की प्रथा का प्रचलन था मोहनजोदड़ो में। तीन मुख वाले देवता की मूर्ति प्राप्त हुई है मोहनजोदड़ो से। मिट्टी द्वारा निर्मित हल का साक्ष्य प्राप्त हुआ है बनावली से। उन्नत जल प्रबंधन का साक्ष्य प्राप्त हुआ है धौलावीरा से। शैलकृत स्थापत्य के प्राचीनतम प्रमाण कहाँ से मिले हैं? ये भी धौलावीरा से, ध्यान रखेंगे। शैलकृत स्थापत्य के प्राचीनतम प्रमाण धौलावीरा। हड़प्पा कालीन स्थल जो तीन भागों से विभक्त था ये धौलावीरा है। कृषि का प्रथम साक्ष्य इसको याद कर लीजिए मेहरगढ़ से। चावल का प्राचीनतम साक्ष्य ये कोल्डिवा से। आग का आविष्कार किस काल में हुआ? पूरा पाषाण काल में। पहिए का आविष्कार किस काल में हुआ? तो नवपाषाण काल में। सभी फैक्ट को ध्यान रखें। मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज कौन सा था? ये भी पूछा जाता है बार बार, तो जौ, जिसे यव भी बोला जाता है। मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयोग में लाया गया धातु तांबा, मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है। राष्ट्रीय मानव संग्रहालय स्थित है भोपाल में। सिंधु सभ्यता के प्रमुख बंदरगाह थे लोथल एवं सुतकोटदा। हड़प्पा में मोहनजोदड़ो को संयुक्त यानी कि जुड़वा राजधानी किसने कहा? तो पिगट ने, याद रखिएगा। चलिए अब नीचे आंसर है। तो साथियों आज के लिए इतना ही। तो सेशन पसंद आया हो तो जाने से पहले आप लोग फटाफट से सेशन को लाइक कीजिए और सेशन को शेयर करना ना भूलें। और हाँ, जल्दी से आप लोग जाकर कोर्स को ले लीजिए, क्योंकि फिर कोर्स का जो प्राइस है वो बढ़ जाएगा।